Good morning students, YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पुरुगुप्त एवं कुमारगुप्त द्वितीय का इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, ये जो शासक हैं ये गुप्त काल, ये उत्तर गुप्तकालीन राजा कहलाते हैं, ठीक है। और स्कंदगुप्त के बाद गुप्त साम्राज्य का धीरे धीरे ह्रास होने लगा था। इसके कई कारण थे, जिनमें प्रमुख कारण बाहरी आक्रमण एवं आंतरिक दुर्बलता था। बाहरी आक्रमणों ने गुप्त शासन व्यवस्था को आघात पहुंचाना प्रारंभ कर दिया था। उस समय की परिस्थितियों में अत्यंत योग्य एवं जागरूक शासक ही राज्य की सुरक्षा में समर्थ हो सकता था, जिसका बाद के राज्यों में अभाव दिखाई देता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि भाई स्कंदगुप्त है वह गुप्त साम्राज्य का अंतिम महान शक्ति एवं शक्तिशाली राजा था। इसके बाद जितने भी शासक हुए हैं वो शक्तिहीन शासक थे और इस कारण से गुप्त साम्राज्य का पतन हो गया था। तो चलिए पढ़ते हैं पुरुगुप्त एवं कुमारगुप्त सेकंड का इतिहास। गुप्त शासक पुरुगुप्त। पुरुगुप्त गुप्त वंश का एक सम्राट था जो उत्तर भारत में शासन करता था। यह कुमारगुप्त प्रथम का पुत्र था तथा स्कंदगुप्त का सौतेले भाई स्कंदगुप्त का सौतेला भाई था, ठीक है। स्कंदगुप्त के कोई संतान नहीं थी, अतः उसके मरने के बाद सत्ता अपने आप ही पुरुगुप्त के हाथों में आ गई थी। और स्कंदगुप्त के बारे में हम अच्छे से पहले वीडियो आप लोगों को दिखा चुके हैं, तो प्लेलिस्ट में आप गुप्त काल में स्कंदगुप्त के बारे में देख सकते हैं, ठीक है। परमार्थ कृत वसुबंधुजीवनवृत्त के अनुसार पुरुगुप्त बौद्ध मतानुयायी था। पुरुगुप्त वृद्धावस्था में शासक बना था। उसके काल में गुप्त साम्राज्य का पतन प्रारंभ हो गया था। पुरुगुप्त के अभी तक कोई शिलालेख, प्रशस्ति कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ है। उसने प्रकाशादित्य और श्री विक्रम की उपाधि धारण की थी। तो पुरुगुप्त इसने प्रकाशादित्य और श्री विक्रम की उपाधि धारण करी थी। उसके सिक्कों से पता चलता है कि उसके समय में उसके चाचा गोविंद गुप्त ने मालवा में अपनी सत्ता स्थापित कर ली थी, ठीक है। अब देखिए पढ़ते हैं कुमारगुप्त द्वितीय। कुमारगुप्त द्वितीय गुप्त वंशी सम्राट था। पुरुगुप्त का उत्तराधिकारी कुमारगुप्त द्वितीय हुआ। सारनाथ से गुप्त संवत एक सौ चौवन अर्थात चार सौ तिहत्तर ईस्वी का उसका लेख मिला है, जो बौद्ध प्रतिमा पर खुदा हुआ है। यह निश्चित रूप से पता नहीं है कि वह स्कंदगुप्त का पुत्र था अथवा पुरुगुप्त का। सारनाथ लेख में भूमि रक्षित कुमारगुप्त उत्कीर्ण है। कुमारगुप्त द्वितीय चार सौ तिहत्तर से चार सौ चौहत्तर, चार सौ तिहत्तर चौहत्तर में शासक था, गुप्त वंशीय सम्राट था। वह नरसिंह गुप्त के बाद पाटलिपुत्र के राज सिंहासन पर आरूढ़ हुआ था। इसके अस्तित्व का परिचय सारनाथ से प्राप्त गुप्त संवत एक सौ चौवन के एक अभिलेख से होता है। कुमारगुप्त द्वितीय के कुछ सिक्के भी प्राप्त हुए हैं। उनमें यह अवश्य ज्ञात होता है कि उसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। तो कुमारगुप्त सेकंड ने भी विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। सम्राट स्कंदगुप्त के बाद दस वर्षों में गुप्त वंश के तीन राजा हुए थे। इससे स्पष्ट प्रतीत होता है कि यह काल अव्यवस्था और अशांति का काल था। अपने शासनकाल में कुमारगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने अनेक महत्वपूर्ण कार्य किए। अन्य गुप्त सम्राटों के समान ही कुमारगुप्त द्वितीय वैष्णव धर्म का अनुयायी था और उसे भी परम भागवत लिखा गया है। ठीक है, अपने शासनकाल में कुमारगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने अनेक महत्वपूर्ण कार्य किए। वाकाटक राजा से कुमारगुप्त सेकंड ने कई युद्ध किए और मालवा के प्रदेश को जीतकर फिर से अपने साम्राज्य में मिला लिया। वाकाटकों की शक्ति अब फिर से क्षीण होने लगी थी। कुमारगुप्त सेकंड ने मात्र एक वर्ष ही राज्य किया था। चार सौ चौहत्तर ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। उसका उत्तराधिकारी बुधगुप्त हुआ, जिसकी अद्यतन ज्ञात तिथि चार सौ सतहत्तर ईस्वी है। तो इन दो सम्राटों के बारे में हमने जानकारी प्राप्त की और आगे भी हम आपको इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। तो आप हमारे YouTube channel India old age पे बने रहें।